देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को भी कंसीडर किया है, ह्यूमन इमोशन को भी इस पूरे फैसले में कंसीडर किया है कि कोई भी शख्स एक घर बनाता है, वो घर कितने सालों की मेहनत के बाद बनाता है, पैसा जोड़ता है, उस घर पर मेहनत करता है और ये कितने सालों की मेहनत का नतीजा होता है कि वो अपना एक घर, एक छत अपने लिए खड़ी करता है और उसको क्यों ढाया जा रहा है, उस पर डिमोलिशन क्यों चलाया जा रहा है। अगर कोई वजह जो एग्जीक्यूटिव्स है वो सुप्रीम वो कोर्ट्स के सामने, जुडिशरी के सामने उसको प्रूव कर पाए कि सिर्फ डिमोलिशन करना ही एकमात्र उनके पास उपाय था, तो सुप्रीम कोर्ट तो कोर्ट को सेटिस्फाई एग्जीक्यूटिव के द्वारा किया जाना चाहिए। यानी कि अब सिर्फ एग्जीक्यूटिव से डिमोलिशन करके इस चीज से नहीं छूट सकते हैं कि हाँ उन्होंने डिमोलिशन कर दिया है, कार्रवाई हो गई है, लेकिन अब उनको वजह बतानी होगी बाकायदा कि सिर्फ और सिर्फ यही उनके पास क्यों रास्ता था। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि आप किसी एक्यूज के घर पर बुलडोजर एक्शन करते हैं और उसके बाद आप वैसी किसी और प्रॉपर्टी पर बुलडोजर एक्शन नहीं करते जो प्रॉपर्टी पहले ही, जो वो प्रॉपर्टी भी अवैध है, लेकिन आप पिक एंड चूज करते हैं, तो ऐसे मामलों में भी जो एग्जीक्यूटिव्स हैं, जो एडमिनिस्ट्रेशन है, उस पर कार्रवाई की जा सकती है। उस, उस पर भी एग्जीक्यूटिव्स को आके जवाब देना होगा कि आपने पिक एंड चूज क्यों किया। यानी कि ये मोटिव दिखाता है कि आपने सिर्फ और सिर्फ एक शख्स को, एक एक्यूज को टारगेट किया है, आप, आपका रियल मोटिव जो है वो इसके पीछे कुछ और है, ना कि इस पूरे मामले के पीछे आप जस्टिस देना चाहते हैं। और यही वजह है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अब उन एग्जीक्यूटिव्स को भी जवाबदेह होना होगा, उनको भी कोर्ट्स में आके बताना होगा कि आखिर उन्होंने इस तरीके का एक्शन क्यों लिया। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 19, कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 19 और 21 का भी जिक्र किया, जिसमें राइट टू शेल्टर है, ये फंडामेंटल राइट है और आप किसी से राइट टू शेल्टर नहीं छीन सकते हैं, यानी कि किसी के ऊपर छत है उसका अधिकार आप नहीं छीन सकते हैं। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि जो पहला क्वेश्चन उन्होंने कंसिडर किया, सिर्फ ये नहीं कि एक पर्सन जो कि उस घर में रह रहा है एक्यूज है, बल्कि authorities would be permitted to demolition the entire structure, यानी कि आप पूरे के पूरे घर को ढा देते हैं और remove shelter from the heads of the person जो कि डायरेक्टली।
ये ये भी बहुत important point है जो अभी गौनिका बता रही हैं। गौनिका ये जानकारी दे रही हैं कि पूरे के पूरे स्ट्रक्चर को गिराने की आवश्यकता नहीं है, कई बार कुछ हिस्से को गिराकर भी उसे नियमित किया जा सकता है। अतुल, और क्या जानकारियां निकलकर सामने आ रही हैं सुप्रीम कोर्ट से?
देखिए मीनाक्षी, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि घर केवल एक संपत्ति नहीं है, वो लोगों की उम्मीदें हैं। तो ये अब सुप्रीम कोर्ट कह रहा है। कोर्ट ने कहा कि आश्रय का अधिकार एक मौलिक अधिकार है और इसका मनमाने ढंग से उल्लंघन नहीं किया जा सकता। कोर्ट ने कहा कि अगर कोई व्यक्ति जघन्य अपराध का दोषी पाया भी जाता है तो भी राज्य कानून की उचित प्रक्रिया का पालन किए बिना उसके घर को ध्वस्त नहीं कर सकता। मनमानी तरीके से बुलडोजर चलाने वाली सरकारें कानून को हाथ में लेने की दोषी हैं। घर बनाना संवैधानिक अधिकार है। मीनाक्षी, सुप्रीम कोर्ट ये कह रहा है कि मनमानी तरीके से बुलडोजर चलाने वाली सरकारें कानून को हाथ में लेने की दोषी हैं।
घर बनाना संवैधानिक अधिकार है। साथ ही supreme court ने कहा कि किसी भी सरकारी अधिकारी को मनमाने तरीके से बुलडोजर चलाने पर बख्शा नहीं जाएगा। तो सीधी सीधी अधिकारी को भी यह चेतावनी दी गई है कि किसी भी सरकारी अधिकारी को मनमाने तरीके से बुलडोजर चलाने पर बख्शा नहीं जाएगा। और इसके अलावा supreme court ने कहा है कि अचानक से जब किसी घर के एक हिस्से पर बुलडोजर चलाया जाता है और बाकी हिस्से को छोड़ दिया जाता है तो इससे साफ हो जाता है कि बुलडोजर एक्शन का मकसद अवैध निर्माण के खिलाफ नहीं बल्कि बिना दोषी किसी को सजा दिए जाने जैसा है। इसके अलावा supreme court ने यह भी कहा कि अगर ध्वस्तीकरण का आदेश दिया भी जाता है तो संबंधित पक्ष को समय दिया जाना चाहिए कि वो फैसले के खिलाफ चुनौती दे सके, यानी कि वो अदालत का दरवाजा खटखटा सके। supreme court में यह कहा गया था मीनाक्षी कि कई बार ऐसा देखा गया कि जिनके मकान गिराए गए उनको नोटिस तक नहीं दिया गया और उनके मकान गिरा दिए गए क्योंकि उनको किसी मामले के अंदर अपराधी मानते हुए पुलिस ने गिरफ्तार किया था। तो इसके ऊपर अब supreme court ने यह कहा है कि अगर ध्वस्तीकरण का आदेश दिया भी जाता है तो संबंधित पक्ष को समय दिया जाना चाहिए कि वो फैसले को चुनौती दे सके। इसके अलावा supreme court ने कहा कि मकान सिर्फ एक संपत्ति नहीं है बल्कि पूरे परिवार के लिए आश्रय है और इसे ध्वस्त करने से पहले राज्य को यह विचार करना चाहिए कि क्या पूरे परिवार को आश्रय से वंचित करने के लिए यह अतिवादी कदम आवश्यक था। यानी कि supreme court यह कह रहा है कि अगर एक व्यक्ति अपराध करता है तो उसका जो पूरा परिवार है वो उसके ऊपर आश्रित है और पूरे परिवार को ही जो है उस घर से अगर उस पर बुलडोजर एक्शन होता है तो पूरा परिवार ही उस घर से बेदखल हो जाता है।
इस, इसका इसको ऐसे कहे अतुल तो शायद ज्यादा बेहतर होगा कि केवल एक आरोपी के आरोप या फिर उस अपराध की सजा पूरे के पूरे परिवार को नहीं मिलनी चाहिए, ये भी न्याय का सिद्धांत नहीं है।
supreme court ने कहा कि राइट टू शेल्टर मौलिक अधिकार है।
जिसकी गलती है सजा केवल उससे मिले, पूरे के पूरे परिवार को सड़क पर ला देना, उनका आशियाना, उनकी छत उनके सिर से छीन लेना, ये न्यायोचित नहीं है। आगे कोर्ट क्या कह रही है अतुल?
देखिए मीनाक्षी, supreme court ने साफ कहा कि लोगों को कार्रवाई से पहले समय देना चाहिए, उनका पक्ष सुना जाना चाहिए, अवैध निर्माण हटाने का मौका देना चाहिए, स्थानीय म्युनिसिपल नियमों के मुताबिक नोटिस जारी करना चाहिए या 15 दिन का समय दिया जाना चाहिए। साथ ही supreme court ने कहा कि नोटिस जो है वो रजिस्टर्ड डाक से भेजा जाए, मकान पर भी चिपकाया जाए, नोटिस की जानकारी डीएम को भी दी जाए। तो ये supreme court का जो है वो आदेश जो अब सुना रहा है। और साथ ही supreme court ने यह कहा कि अनुच्छेद 142 के तहत ये हमारा निर्देश है, अगर किसी के घर में कई लोग रह रहे हैं तो किसी एक की गलती से सबको मकान से वंचित नहीं किया जा सकता। यह पूरे परिवार को सजा देने जैसा है, कानून इसकी इजाजत नहीं देता। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर supreme court ने रखा है कि अगर किसी घर में कई लोग रह रहे हैं तो किसी एक की गलती से सबको वंचित सबको मकान से वंचित नहीं किया जा सकता। यह पूरे परिवार को सजा देने जैसा है, कानून इसकी इजाजत नहीं देता, यह supreme court ने कहा है मीनाक्षी। और इसके अलावा अक्सर एक आद-, आम आदमी के लिए घर वर्षों की मेहनत का नतीजा होता है, ये supreme court ने कहा। कुछ निर्माण ऐसे हो सकते हैं जिनमें जुर्माना लगाकर उन्हें नियमित किया जा सकता है, कुछ में थोड़ा हिस्सा ही तोड़ने की जरूरत होती है। यह सब बातें देखी जानी चाहिए, यह supreme court कह रहा है। इसके अलावा supreme court ने यह भी कहा कि किसी निर्माण को अचानक गिरा देना और उसी जगह के दूसरे निर्माण को छोड़ देना सही नहीं है। इससे यही पता चलता है कि मकान गिराने का कारण यह नहीं था कि वह अवैध है।
ये ये एक तरीके से है कि किसी अधिकारी ने या प्रशासन ने टारगेटेड एक्शन लिया है।
यानी कि supreme court जो है अब वो पूरे अपना जो ऑर्डर है वो इस पूरे मामले
क्यों? क्योंकि उस पर किसी जुर्म का इल्जाम लगा है और बिना कोई केस मुकदमा हुए, बिना कोई फैसला आए, बिना कोई नतीजा निकले, बिना कोई पक्ष सुने सीधा फैसला दे देना, ये प्रशासनिक अधिकारी का काम नहीं है, ये न्यायालय का काम है। न्यायालय का काम कार्यपालिका को अपने हाथ में नहीं लेना चाहिए। अनुच्छेद 142 के तहत जो कोर्ट निर्देश दे रहा है गौनिका, अब वो निर्देश जरा बताए, जैसा अतुल कह रहे हैं कि लोगों को कार्रवाई से पहले समय देना चाहिए, उनका पक्ष सुना जाना चाहिए, अवैध निर्माण को हटाने का मौका दिया जाना चाहिए, म्युनिसिपैलिटी के नियमों के अनुसार ही नोटिस जारी करके 15 दिनों का कुल समय देना चाहिए, नोटिस रजिस्टर्ड डाक से भेजी जानी चाहिए, मकान पर भी चिपकाना चाहिए। इतना ही नहीं, नोटिस की जानकारी डीएम को भी दी जाए, नोटिस में बताया जाए कि क्या अवैध है, कौन कौन से कागजात की जरूरत है, कौन से कागजात कम है। तीन महीने में एक पोर्टल बनाकर सभी नोटिस की जानकारी उस पोर्टल में डाली जाए। ये बहुत ही विस्तृत आदेश है और पूरी नियमावली जो है गौनिका, ये कोर्ट ने बता दी है कि इस नियम के आधार पर ही कोई कार्रवाई बुलडोजर की होनी चाहिए।
देखिए बिल्कुल, जब भी ऐसा किसी किसी भी मामले में आदेश आता है तो एक विस्तृत आदेश आता है, क्योंकि बार बार फिर उसके इंटरप्रिटेशंस के लिए supreme court का रुख किया जाता है कि इस चीज के बारे में supreme court ने जिक्र नहीं किया, इसका जिक्र ऑर्डर में नहीं है, और यही वजह है कि विस्तृत आदेश दिया जा रहा है जिसमें हर चीज को लेकर क्लैरिटी हो। अब ये कहा, जैसे आप पूछ रही थी कि अगर कोई अवैध स्ट्रक्चर है उस पर डिमोलिशन करना है तो वो कैसे किया जाए, उसमें भी ये नहीं हो सकता है कि सिर्फ आप जाकर नोटिस चिपका दें और उसके बाद आप तीन दिन बाद बुलडोजर लेकर पहुंच जाए, तीन दिन का वक्त दिया जाता है और उसके बाद बुलडोजर एक्शन होता है। अब ये नहीं होगा। अब ये होगा कि अगर आपको किसी भी शख्स की कोई प्रॉपर्टी डिमोलिशन के लिए उस पर कार्रवाई करनी है, वो अवैध स्ट्रक्चर है, तो सबसे पहले डाक के जरिए, म्युनिसिपल लॉज के जरिए आपको उसको नोटिस भेजना होगा। वो पंद्रह दिन का वक्त हो सकता है, या फिर अगर किसी भी स्टेट के म्युनिसिपल लॉज में अगर वो वक्त ज्यादा है, सपोज कई जगह पर अट्ठाईस दिन या तीस दिन का वक्त है, तो उतना वक्त दिया जाना चाहिए, यानी कि जितना ज्यादा वक्त हो उतना वक्त दिया जाना चाहिए। रजिस्टर के द्वारा ये डाक जानी चाहिए और इसके अलावा उसमें ये जिक्र होना चाहिए बाकायदा कि क्या क्या स्ट्रक्चर आप डिमोलिश करना चाहते हैं, उसमें क्या अवैध है, किस किस आर्टिकल का उसमें उल्लंघन किया गया है, क्या ऐसा चीज है जिस पर आपको डिमोलिशन की कार्रवाई करनी है और क्यों करनी है। ये हर चीज का जिक्र आपको बाकायदा उस नोटिस में किया जाना चाहिए, ताकि अगर वो शख्स लीगल तरीके से भी, लीगल कोर्स भी उसका अख्तियार करना चाहता है तो वो भी कर सकता है। इसके अलावा अगर किसी भी शख्स उसके बाद उस शख्स को वक्त दिया जाना चाहिए कि वो आकर पर्सनल मीटिंग कर पाए, यानी कि वो पर्सनल मीटिंग में वो अपना पक्ष रख पाए, वो अपने वकील को ला पाए या फिर वो खुद पर्सनल आ पाए और बता पाए कि क्या उसकी मजबूरी रही है या फिर क्यों, क्या वो खुद तैयार है उस डिमोलिशन को करने के लिए या फिर म्युनिसिपल को ही करना करने के लिए आना चाहिए। ये तमाम चीजों का जिक्र होना चाहिए। अगर डिमोलिशन की कार्रवाई होती है तो वो डिमोलिशन की कार्रवाई की बाकायदा वीडियोग्राफी, फोटोग्राफी होनी चाहिए। आप कितना, किस तरीके का डिमोलिशन कर रहे हैं, कितने हिस्से का डिमोलिशन कर रहे हैं, पूरे स्ट्रक्चर का कर रहे हैं, ये हर चीज की वीडियोग्राफी होनी चाहिए, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। और इसके अलावा एक डिजिटल पोर्टल बनाने की बात कही गई है। उस डिजिटल पोर्टल के तहत ये देख बताना होगा कि जो डिमोलिशन की पूरी रिपोर्ट है, यानी कि कितना हिस्सा आपने कहा कि आपने अपने डिमोलिश किया, क्यों किया, ये सारी रिपोर्ट बाकायदा उसमें उसका जिक्र होना चाहिए उस डिज, उस डिजिटल पोर्टल में, जो कि तीन महीने के अंदर बनाने के लिए कहा गया है। तो ये सारी चीजें बातें सुप्रीम कोर्ट ने कही है। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि जो भी इन गाइडलाइंस को वायलेट करेगा would not only be proceeded departmentally but also face the contempt of Supreme Court. Supreme Court की मानहानि का केस उस शख्स पर चलेगा अगर किसी भी अथॉरिटी ने, किसी भी एग्जीक्यूटिव ने इस तरीके की कार्रवाई कर दी है जो कि नियम के तहत नहीं है, वायलेट किया गया है नियम को। ये तमाम जो सुप्रीम कोर्ट ने नियम इस वक्त बनाए हैं, अगर उनको वायलेट किया है तो मानहानि का केस चलेगा। डिपार्टमेंटल इंक्वायरी तो अलग चलेगी ही चलेगी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की मानहानि का केस उस पर चलेगा। और इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने यह भी ऑर्डर किया मैंडेटरी गाइडलाइंस जो कि बनाई गई हैं, चाहे वो ये सारी स्टेट्स, सारी यूनाइट यूनियन टेरिटरीज, ये सारी हर राज्य और हर यूनियन टेरिटरी के लिए बनाई गई हैं।
जी।
और इसके अलावा ये भी कहा गया है स्टेट्स और यूटीज को कि सर्कुलर इशू करे बाकायदा, जिसमें गाइडलाइंस हो सारे डीएम्स के लिए।